हेलो दोस्तों जो ती कीचनपूर में आप सभी का स्वागत है देखिए हम चने के दाल इधर उबलने को चड़ा दिये हैं जो कि हम चार घंटे के लिए भींगो रखे थे चने के दाल को और उसके बाद देखिए हमने दूसरे गैस पे चरहा दिये चने के दाल और इधर हम खी चने के ल pillars दूद यालेंगे ज्यादा दूद नहीं डालेंगे नहीं तो सीटी के साथ बाहर ऐसे दूद तो आधि एक गिलाश के करीब दूध हैं अन्दास से और आ भी हम कुछ भी नहीं डालेंगे बाद में हम सब कुछ कुछ डालेंगे आपको दिखाएंगे और इस तरीके से आप भी अगर खीर बनाएंगे तो बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगा और बहुत जल्दी भी बनता है और देखिए यह हमने मसाला लिया है खड़ा मसाला है हमारे पास जो की हमने एक मोटी वाले लाई ची लिया है दो लवंग लिया है और थोड़ा सा काली मिर्च लिया है आधा चमच जीरा एक लाल मिर्च हमने लिया है इसको हम पेश्ट बनाएंगे सील पेपीस लेंगे हम और अगर आपके पास पॉड़र भी है तो डाल सकते हैं देखिए हमारा सोया बीन हमने धोकर के अच्छे से छान लिया है और यह हमने आलू उबाल लिया है चोटे साइज का आलू है हमारे पास यह देखिए हमारे इध अब हम सभी दाल को अच्छे से निकाल लेते हैं छान लेते हैं पानी बिल्कुल निकाल लेना है पानी नहीं रहने देना है दाल में और उसके बाद देखिए हम हल्दी डालेंगे हल्दी पाउडर आधा चमच और नमक स्वादनसार डालेंगे और इसमें हमने जो पेश्ट के निकाल लिये हैं तो बहुत गरम है तो इस वज़वज़ से इसमें हम मसाला डालेंगे ताकि हमारा मसाला पक जाएगा देखिये testuno-seal पे पीस लेते हैं एक ही बार पीसना है मतलब जादा बारिक भी नहीं करना जादा मोटा भी नहीं करना ऐसा करना है तक ही हमारे साबुत चना नहीं रहे एक भी साबुत चने के दाल इसमें नहीं रहेगा नहीं तो चने के दाल अगर साबुत इसमें रह जाएंगे तो आपकी पूरी फटने लग जाएगी तो इसलिए हमें पीस लेना है हम सील पे ही पीस रहें क्योंकि मिक्सी में पीसेंगे त पका हुआ रहता है तो इसलिए देखिए हमारा चने के दाल पीस के तयार हो गिया है इधर हम कराही गैस पर रखे हैं हमारा देखिए खीर भी बन के तयार हो गिया है अब इसको अच्छे से और घोट लेंगे खीर को उसके बाद फिर हमार दूध और चीनी सब डालेंगे काँ यूद देखिए हमने थोड़ा सा चीनी डाला है हमारा चीनी 200 ग्राम होगा हमने ज्यादा नहीं डाला है और उसके बाद हम इसमें जो सुखा मामा जो है जो ड्राइफ रूट्स होते हैं उसको हम डालेंगे देखिए हमारे पास खर्बुजय के बीज थोड़ा सा था दो चमच हम उसको पहले थोड़ा सा घी डाल करके हमने भून लिया है खर्बुजय के बीज को इसको भी हम खीर में डालेंगे और ये भूनने के बाद इसके बाद हम मखाना भूनेंगे मखाना हमने लिया है अधा कटोरी उसको भी हम पहले भूनेंगे थोड़ा सा घी डाल के घी डाल लेंगे कराही में उसके बाद उसको भी थोड़ा भून लेंगे कच्चा मखाना अच्छा नहीं लगता है इसलिए हम भून के डालते हैं आप चाहे कच्चा भी डाल सकती हैं लेकिन खरबुज्य के बीच कच्चा नहीं डालिएगा क्योंकि नहीं पकता है वो तो इसलिए खरबुज्य के बीच जो है उसको भून करके ही डालिएगा जब भी से कुट लिया है यह देखिए हमने सब खीर में डाल दिया और इदर हम दूद डाल करके खीर को अभी पकने देंगे धीमी आज पे जब तक हम एक कराई हमारा गरम है तो इधर हम अपना सब्जी छमक लेंगे उसी कराई में सब्जी बना लेंगे हमारा इधर खीर बन रहा है दाल हमारा तयार हो गिया है, अब हम सबजी बनाएंगे उसके बाद हम हाठा तयार करेंगे, और फिर पूड़ी बनाएंगे, झेल मतलब बन करके 30 मिनट में तयार हो जाएगा पूड़ा खाना, अगर इस तराइके से आप भी काम करेंगी, तो बहुत जल्दी बन जागा खाना देखिए अब इधर हम कराही में तेल डाले हैं सरसो का और हमने प्याज काट लिया है एक बड़ा साइज का प्याज है हमारे पास कटा हुआ हम उसको लंबे-लंबे ही काट लिये हैं चाहे आप बारिक भी काट सकती है और देखिए सबसे पहले हमने सोया बीन जो निचोर के रखा हुआ था पानी में पहले भींग होए थे उसके बाद हमने सारा इसको धोग के अच्छे से और पानी निकाल लिये थे इसमें से और देखिए हम सबसे पहले इसको ब्राउन करके भून लेंगे सोया बीन को कच्चे अगर डालेंगे सबसे में तो अच्छा नहीं लगता है थोड़ा भून करके और निकाल लिजिए तो अच्छा लगता है ओधर हमारा खीर बन रहा है और देखिए हमारा सोया बीन डाला है, ंसे टुकड़े करके हमने डाल दिया है, और एक बड़ा साइज हमने प्याज डाला है, लम्बे-लम्बे काट करके हमने डाल दिया है, इसको अच्छे से देखिए ब्राउन हो गया है प्याज इसमें हम लासना और अद्रक का पेश्ट डाल देते हैं हमने लासना और अद्रक का पेश्ट बनाया हुआ था कि आये देखिए हमारे कटा हुआ टमाटर जो था उसको हमने डाल दिया है एक कटोड़ी हमारे पास कटी हुई टमाटर थी उसको डाल दिया है इसको अच्छे से पकने देंगे इसमें सबसूखी मसाला डालेंगे हम है जैसे कि देखिए हलदी पाउडर हम छोटा चमग से एक छोटा चमग हलदी पाऊडर डाल दिये लाल मिर्चपाउडर डाल दे यह धनिया पाउडर डालेंगे और नमक स्वद के अनसाद डालेंगे थोड़ा सामने गणम मसाला भी डाला है इसमेंज अबbout देखिए अच्छे से अच्छे से घंजाए नमक स्वाद के अनुसार हमने डाल दिया है अब इसको अच्छे से घंजाएगे अच्छे से गलने देंगे उसके बाद हम इसको डालेंगे, अभी जब तक हमारा मसाला उधर भून रहा है, जब तक हम आटा गूंद करके तयार कर लेते हैं, पूरी बनाने के लिए, जो की चने के दाल के पूरी हम बनाएंगे, हमारे तरफ चने के दाल का पूरी बनता है, और खाने में बहुत जादा लगता है दोस्तों, एक बार आप भी जरूर ट्राइ करके देखिएगा, और देखिए इधर हमारा मसाला भी भून रहा है, जब तक हम इधर आटा भी तयार कर लेंगे, गून के, देखिए टमाटर गल चुकी है, देखिए हमारा आटा भी इधर तयार हो गया है, अब इसको ह दिखाएंगे आप सबको, देखिए, अच्छे से मसाला भून आ गया है, अब इसमें हम डाल देंगे, आलू कटा हुआ, देखिए हमारे पास छोटे साइज का अलू था, जो कि हमने उबाल लिया है, और उसको दो टुक्रो में हमने काट लिया है, आलू को, और देखिए हम मसाले के अंदर डाल दिया है, आलू और इसके उपर से सोया बीन भी हम डाल देंगे इसमें, यह देखिए हम सोया बीन भी डाल देते हैं इसमें, जो हम भून के रखे हुए थे, और उसके बाद हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे, उसके बाद अच्छे, इसको हम थाली से ढख देंगे ताकि बढ़ियां से पक जाए यह देखिए हमने एक गिलास पानी डाल करके इसको ढख के पकने देंगे देखिए हमारा इधर आटा भी तयार हो गया है चलिए अब हम हमारा सबजी दूसरे गैस पे हमने चरहा दिया है और उसके बाद हमने इधर कराही एक रख लिया है और इसमें अब हम सरसो का तेल डालेंगे हमरी फायन तेल नहीं डालेंगे हम सरसो का तेल डालेंगे, सरसो के तेल में पूरी बहुत अच्छी बनती है, और देखिए हम पूरी बना के आप सबको दिखाते हैं, इक इस तरीके से पूरी बनता है, चने दाल की, देखिए हमने एक लोई काट लिया है, रोटी से थोड़ा बड़ा साइज वाला हमने लोई करना है, देखिए इस तरीके से ताकि हमारे पूरी फटे नहीं तेल में, नहीं तो पूरा तेल खराब हो जाता है फिर, देखिए इस तरीके से हलके हाथों से बिल्कुल बेलना है, इस तरीके से घुमा घुमा करके हम बेल लेंगे हलके हाथों से, और हम 3-4 पूरी बना करक जब तक कराही हमारा गरम हो रहा है, मतलब तेल हमारा गरम हो रहा है, देखिए हमने तेल अभी डाला है, पहले से कराही गरम हो रहा था, देखिए हम सरसो का तेल डाल दिये हैं, इधर हमारा सबजी भी बन के तयार हो गया है, गैस अब हम बंद कर देंगे इधर का, अब हम प पूरी भी बेल लिये हैं अब चेक कर लेते हैं पहले थोड़ा सा आठा डाल करके कि गरम हुआ है कि नहीं हो गया है गरम देखिए हमने पूरी को भी डाल दिया है इसमें और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम पूरी को तलेंगे सरसो का तेल है इसलिए पीला पीला दिख रहा है पूरी देखिए इस तरीके से हम सभी पूरी को बना लेंगे देखिए हमारा ये पूरी बन के तयार है खीर पूरी और आलू और सोया बिन की सबजी हमने बहुत कम समय में बनाया है अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद